Good afternoon class eleventh students. First video में आप लोगों को बेसिक कंसेप्ट स्पेशली chemistry के रिगार्डिंग बताए गए थे। ये आप लोगों के लिए सेकंड वीडियो में बना रहा हूँ। इसमें स्पेशली हमें क्या करना है कि प्रॉपर्टीज़ जो मैटर की हैं और उनके मेज़रमेंट के से रिलेटेड डिस्कशन करने हैं। तो सबसे पहले तो ये अपने को समझना है कि जो प्रॉपर्टीज़ हैं ये स्पेशली दो टाइप की होती हैं। जैसा कि आपको पहले से ही पता है कि कुछ प्रॉपर्टीज़ फिज़िकल होती हैं, जैसा कि हम लोगों के पास काफ़ी एग्जाम्पल हैं, जैसे किसी भी सब्सटेंस का कलर है, ओडर है, मेल्टिंग पॉइंट है, बॉइलिंग पॉइंट है, डेंसिटी है, सॉल्युबिलिटी है, ये सब फिज़िकल प्रॉपर्टी कंसिडर होती हैं। और कुछ प्रॉपर्टी क्या यूँ कह लिया जाए, काफ़ी प्रॉपर्टी जो हम लोग डिस्कस करते हैं ज़्यादातर वो केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, जहाँ पर कोई न कोई केमिकल चेंज कंपोजिशन में सब्सटेंस के हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। तो जब मेज़रमेंट की जहाँ तक बात आती है तो हम लोग मेज़रमेंट स्पेशली फिज़िकल प्रॉपर्टी के लिए करते हैं। तो अगला टॉपिक जो हमारा इसमें डिस्कशन होना है वो मेज़रमेंट ऑफ फिज़िकल प्रॉपर्टीज़। जैसा कि आप सबको पहले से ही पता है कि अपने पास मेज़रमेंट्स के लिए काफ़ी चीज़ें हैं, जैसे छोटे क्लास में आपको पहले से ही पता है सी जी एस सिस्टम है, एम के एस सिस्टम है, एफ पी एस सिस्टम है, काफ़ी कुछ हैं। लेकिन जो आज हम लोग एक इंटरनेशनल लेवल पर सिस्टम यूज़ करते हैं वो एस आई सिस्टम यूज़ करते हैं। ये फिजिक्स का पार्ट भी है, chemistry में भी बेसिक चीज़ें दी गई हैं। तो 1960 में इंटरनेशनल कमेटी जो वेट और मेज़र के लिए बनाई गई, उन्होंने एस आई सिस्टम में सेवन फंडामेंटल यूनिट को कंसिडर किया है, जिनको हम बेसिक एस आई यूनिट का नाम देते हैं। S I specially French word Systeme International से लिया गया है, इसी को हम लोग S I S I unit specially नाम हम लोग दे देते हैं। अब इसमें जो सेवन यूनिट्स हैं, इसमें लेंथ को मीटर से डिनोट करते हैं, स्मॉल एम से उसको रिप्रेजेंट करते हैं, मास को किलोग्राम से, केजी से मेंशन करते हैं, टाइम के लिए सेकंड मेंशन किया गया, किया गया है, टेम्परेचर के लिए केल्विन स्केल है, अमाउंट ऑफ सब है जो chemistry में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला पार्ट है वो मोल है, इलेक्ट्रिक करंट के लिए एम्पियर यूज़ करते हैं, और किस कोई भी लाइट सोर्स किस लेवल की लाइट इमिट कर रहा है उसको हम ल्यूमिनस इंटेंसिटी का नाम देते हैं और उसके लिए कैंडेला यूज़ करते हैं, यूनिट है, और सी डी इसका सिंबल है। अपने एन सी ई आर टी में पूरी एक टेबल इसके रिगार्डिंग इन्होंने बना रखी है कि हम वन मीटर कब नाम देंगे, वन किलोग्राम कब नाम देंगे, सबके लिए वन सेकेंड किसको कहेंगे, सबके लिए इन्होंने एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन ले रखी है। वो एन सी ई आर टी में एक टेबल में ऑलरेडी मिली हुई है, बनी हुई, उसको आप लोग अच्छी तरह से पढ़ लेना। साथ में फिजिक्स में भी ये चीज़ें अपने को पढ़ने को मिलेंगी। अब सबसे पहले देखा जाए इसमें मास का नंबर आ रहा है, मास है क्या? Amount of substance present in it, इसको हम मास का नाम देते हैं। कोई किसी भी मैटर का अमाउंट कितना है उसको हम लोग मास कहते हैं। मास कभी चेंज नहीं होता, हमेशा कांस्टेंट रहता है। और मास को स्पेशली हम लोग देखा जाए एनालिटिकल बैलेंस से मेज़र करते हैं। जैसे जो सब्जी वाले देखो तराजू से कोई चीज़ तोलते हैं तो उससे मास हम लोग स्पेशली कह सकते हो कि डिटरमाइन करते हैं। एसआई यूनिट जो मास के लिए वो किलोग्राम है। इसकी छोटी यूनिट ग्राम या मिलीग्राम ये सब भी हम लोग ज़रूरत पड़ती है तो हम यूज़ करते हैं। वेट क्या है? It is force exerted by gravity on an object. किसी भी ऑब्जेक्ट में पर कितना ग्रेविटेशनल फोर्स वर्क कर रहा है उसको हम वेट से, उसको हम लिए उसके लिए वेट वर्ड यूज़ करते हैं। वेट प्लेस टू प्लेस किसी भी ऑब्जेक्ट का चेंज होता रहता है क्योंकि ग्रेविटेशनल ग्रेविटी की वैल्यू चेंज होती है। अगर किसी भी सब्सटेंस का वेट अर्थ पर लिया जाए या मून पर लिया जाए तो वहाँ पर वेट में डिफरेंस आएगा। एक हम लोग जो स्प्रिंग बैलेंस यूज़ करते हैं या यूँ कह लिया जाए जो आज के टाइम में देखा जाए ज़्यादातर दुकानों पर अपने पास इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस हैं, इन सबसे अपने को वेट मिलता है, वेट हम मेज़र करते हैं। वॉल्यूम की बात की जाए, it is the space occupied by a substance. ज़्यादातर लिक्विड के लिए हम लोग वॉल्यूम यूज़ करते हैं, सॉलिड के लिए भी हम कर सकते हैं। इसकी जो एसआई यूनिट है मीटर क्यूब है और इसके लिए छोटी या बड़ी यूनिट काफ़ी कुछ हो सकती हैं। किसी भी लिक्विड के वॉल्यूम के लिए देखा जाए हम लोग हम लोग काफ़ी चीज़ें कभी-कभी जैसे मेजरिंग सिलेंडर हैं, ब्यूरेट हैं, पीपेट हैं, वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क हैं, इनको हम लोग यूज़ करते हैं। कोई भी गैस अगर अपने मोल के अकॉर्डिंग अगर उसकी एसटीपी पर जो वैल्यू आती है, वन मोल अगर कोई भी गैस है तो 22.4 लीटर वो स्पेस कवर करती है, वॉल्यूम कवर करती है। अगले स्टेप में देखा जाए डेंसिटी की बात हम लोग करेंगे। डेंसिटी क्या है? Amount of substance present in unit volume. It is defined as amount of mass या अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, कुछ भी ले सकते हो, पर यूनिट वॉल्यूम। इसको kilogram per metre cube SI system में लेते हैं, सी जी एफ सी जी एस में ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब लेते हैं। अब जिस सब्सटेंस की डेंसिटी ज़्यादा होगी इसका मतलब उसके पार्टिकल उतने ही क्लोजली पैक्ड हैं। जिसकी डेंसिटी जितनी कम आएगी उसके पार्टिकल उतने ही दूर दूर हैं, उनकी क्लोजनेस कम है। अगले पॉइंट पर देखा जाए टेम्परेचर को हम ले सकते हैं। टेम्परेचर की डेफिनेशन सिंपल वे में हम लोग लेते हैं डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस, इसके लिए टेम्परेचर वर्ड यूज़ करते हैं। It measures total heat content of the system. Temperature measure करने के लिए हमारे पास तीन पैरामीटर हैं, एक तो केल्विन स्केल, एक डिग्री सेल्सियस स्केल और एक फ़ारेनहाइट स्केल।
इसमें देखा जाए फ़ॉरेनहाइट स्केल और डिग्री सेल्सियस स्केल में जो हमारे पास डेफिनेशन, हमारे पास रिलेशन है, degree Fahrenheit is equal to nine by five degree Celsius plus thirty two. इस फार्मूले से डिग्री सेल्सियस को हम फ़ॉरेनहाइट में या फ़ॉरेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में चेंज कर सकते हैं। केल्विन स्केल के लिए आपको पहले से ही पता है degree Celsius plus two seventy three, specially real में two seventy three point one five है, लेकिन प्रैक्टिकली हम लोग टू सेवेंटी थ्री ही कंसिडर करते हैं। तो ये देखा जाए हम लोग केल्विन और डिग्री सेल्सियस का रिलेशन हम लोग यहाँ पर लेके चलते हैं। काफ़ी कुछ हमें टाइम टाइम पर इनकी ज़रूरत पड़ेगी और हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। अपने एन सी ई आर टी में भी इन्होंने छोटे छोटे पार्ट में इन सब की डेफिनेशन बना रखी है, एक एक लाइन की डेफिनेशन है। यही सब अपने को थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट दिमाग में रखने की ज़रूरत है। अब अपने पास देखा जाए एन सी ई आर टी का मेन पार्ट जो इस चैप्टर का है, यहाँ से रियल में अपनी chemistry स्टार्ट होती है, जिसकी ज़रूरत हमें बहुत ज़्यादा पड़ती है आगे वन बाय वन। सबसे पहले देखो एक छोटा सा पार्ट अपने इसमें है scientific notation. अब scientific notation स्पेशली है क्या? कोई भी एक वैल्यूज़ अगर हमारे पास हैं, चाहे वो बहुत छोटी वैल्यूज़ हैं या कोई बड़ी वैल्यूज़ हैं, उसको हमें साइंटिफिक मैनर में रिप्रेजेंट करना होता है। Scientific manner in the sense ten की पावर में रिप्रेजेंट करना होता है। जैसे one three eight point four two है, तो अगर इसको देखा जाए तो one point three eight four two into ten power two हम मेंशन कर सकते हैं। तो one three eight point four two ये scientific notation टर्म नहीं है, ये हमारे पास एक केवल वैल्यू है, लेकिन one point three eight four two into ten power two कर दें। अब ये टेन की पावर में चूँकि हमने वैल्यू ले ली, इसको हम scientific notation के टर्म में मेंशन करेंगे। इसका हमेशा ध्यान रखते हैं कि पॉइंट से पहले एक नॉन जीरो डिजिट को हमें लेना ही होता है। अब मान लो कोई वैल्यू हमारे सामने zero point zero zero one two आ गई, अब ये बहुत छोटी स्मॉल वैल्यूज़ है, इसको हम चाहें तो one point two into ten power minus three में लिख सकते हैं। पॉइंट से पहले एक नॉन जीरो डिजिट मतलब वन हमने यहाँ कंसिडर कर रखा है, तो one point two ten power minus three जो वैल्यू हमने लिखी ये scientific notation के टर्म में हमने लिखी है। इसके आगे देखो सिग्निफिकेंट फिगर, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, अपने फिजिक्स में भी काफ़ी इन्वॉल्व यूज़ होता है, chemistry में भी यूज़ होता है। सिग्निफिकेंट फिगर का सिंपल मतलब स्पेशली ये होता है, these are meaningful digit which are known with certainty, that is without uncertainty. अब इसमें देखा जाए हमारे पास काफ़ी कुछ ऐसे, या यूँ कह सकते हो कि जितनी सर्टेन डिजिट्स हैं, फिक्स डिजिट्स हैं और लास्ट में जो डाउटफुल डिजिट्स हैं, इन पूरे नंबर के लिए हम सिग्निफिकेंट वर्ड यूज़ करते हैं। सिग्निफिकेंट फिगर के लिए काफ़ी कुछ रूल्स हैं जो कि हम थर्ड वीडियो में उसको डिस्कस करेंगे, लेकिन उसके पहले प्रिसीजन एंड एक्यूरेसी की बात ज़रूर करना चाहूँगा मैं।
प्रिसीजन का सिंपल मतलब क्या है? It refers to the closeness of the set of values obtained from identical measurement of quantity. किसी भी क्वांटिटी को अगर हम कई बार मेज़र कर रहे हैं तो जितनी बार भी हम मेज़र कर रहे हैं वो जो वैल्यूज़ आ रहे हैं वो आपस में कितनी क्लोज हैं, इसके लिए हम प्रिसीजन वर्ड यूज़ करते हैं। एक्यूरेसी वर्ड का सिंपल मतलब क्या होता है? It refers to the closeness of a single measurement to its true value, that is मान सकते हो कोई भी जो जिस उस पर्टिकुलर जिसका मेजरमेंट हम कर रहे हैं उसका कोई न कोई एक पर्टिकुलर ट्रू वैल्यू है, लेकिन मेजरमेंट जब हम करेंगे थोड़ा बहुत वेरिएशंस तो आएगा ही आएगा। तो उस ट्रू वैल्यू के कितने क्लोज है हमारा मेजरमेंट, वो एक उसके लिए हम लोग एक्यूरेसी वर्ड यूज़ करते हैं। सबसे अच्छा एग्जाम्पल देखो अपने यहाँ पर दिया गया है, एक हम लोगों ने तीन स्टूडेंट्स का एक छोटा सा चार्ट बना रखा है। कोई हमारे पास पीस है किसी मेटल की जिसका वेट पॉइंट फाइव जीरो जीरो ग्राम है, तो स्टूडेंट ए जब इसको मेज़र कर रहा है तो फर्स्ट टाइम इसने zero point five zero one measure किया, सेकंड टाइम जब फिर मेज़र किया तो zero point five zero two, five zero five किया, थर्ड टाइम zero point four nine one किया। एवरेज लिया गया तो एवरेज इसका देखा जाए zero point four nine nine आया। अब इसका मतलब क्या है कि एवरेज तो हमारा देखा जाए पॉइंट फाइव जीरो जीरो के क्लोज आ रहा है, लेकिन ये जो तीन तीन वैल्यूज इसने ली हैं, तीन बार जो इसने मेजरमेंट किया है, इनमें आपस में बहुत ज़्यादा गैप है। इसका मतलब कि ये वैल्यूज़ आपस में लेस प्रिसाइज वैल्यूज़ हैं, लेकिन एक्यूरेसी के क्लोज हैं, तो मोर एक्यूरेट हम इसको मान सकते हैं। स्टूडेंट बी ने क्या किया है कि फर्स्ट टाइम जब मेज़र किया है तो zero point five zero five gram उसको मेज़र किया, सेकेंड टाइम किया zero point five zero four, third time zero point five zero three. जब इसका एवरेज लिया गया है तो zero point five zero four आया। अब रियल वैल्यू तो हमारे पास zero point five zero zero है और एवरेज लेने पर zero point five zero four आ रहा है, तो इसको हम एक्यूरेसी यहाँ पर कम है, लेकिन अगर इन तीनों वैल्यूज़ को हम देखें ये आपस में काफ़ी क्लोज हैं, zero point five zero five, zero point five zero four, zero point five zero three, तो हम ये कह सकते हैं कि मोर प्रिसाइज वैल्यूज़ हैं लेकिन लेस एक्यूरेट वैल्यूज़ हैं। वहीं पर थर्ड जो स्टूडेंट सील है उसने फर्स्ट टाइम जब मेज़र किया तो zero point five zero one measure कर लिया, सेकंड टाइम अगर उसने मेज़रमेंट किया zero point five zero zero किया, थर्ड टाइम zero point five zero zero किया, तो जो एवरेज लिया गया है ये zero point five zero zero है। तो अब ये देखा जाए ये जो तीनों वैल्यूज़ हैं आपस में भी क्लोज हैं और ट्रू वैल्यू के भी क्लोज हैं, ट्रू वैल्यू जितनी ही है। इसका मतलब सबसे जो स्टूडेंट सी ने जो मेज़रमेंट किया है ये more precise and more accuracy के साथ इसने मेज़रमेंट किया है। अब इसके अगले वाले वीडियो में हम सिग्निफिकेंट फिगर काउंट करना और उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे। एक बार आप लोग एनसीईआरटी की रीडिंग आप लोग लगा लेना इसके लिए।
बाद में आके दोबारा चेक कर जाना है।